एक्चुअली बात यह है कि जो गुपकार डिक्लेरेशन हमारे पार्टी प्रेसिडेंट मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा ने उस वक्त जो कदम उठाया, मैं उसके लिए अपने पार्टी प्रेसिडेंट मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा का welcome करता हूँ। बदकिस्मती की वजह से रात के अंधेरे में जो मरकज़ी सरकार ने गैर कानूनी और गैर आईनी तौर पर यहाँ पे 370 और पैंतीस ए जम्मू कश्मीर लद्दाख करगिल स्टेट को गैर कानूनी तौर पर ख़त्म किया है और उसके बाद उसके साथ ही 5 अगस्त 2019 तमाम पार्टियों के लीडर साहिबान को बाकायदा तौर पर जेलों में, थानों में नज़रबंद किया गया है। तो आज मैं तमाम पार्टियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। जितने भी हमारे जम्मू कश्मीर में छोटे बड़े पार्टियाँ हैं, उन सब पार्टियों ने आज इस गुपकार डिक्लेरेशन पर आज जो इत्तेफाक की राय बनाकर ये फ़ैसला लिया है कि उस वक्त जो महबूबा जी ने कदम उठाया था वो एक काबिल तारीफ़ कदम है। तो मैं उसके लिए तमाम जम्मू कश्मीर के बड़े और छोटे उन पार्टियों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने इस महबूबा जी के उस वक्त के उस कदम और उस वक्त के उस बहादुरी शेरदिली का बाकायदा तौर पर आज सबों ने खैर मकदम किया है। तो उसके लिए मैं तमाम पार्टियों का welcome करता हूँ। और पीडीपी का ये मकसद है, पीडीपी का ये मैनिफेस्टो है 370 पैंतीस ए जम्मू कश्मीर लद्दाख, जो 5 अगस्त 2019 से पहले जम्मू कश्मीर में पोजीशन थी, जब तक 2019 5 अगस्त की पोजीशन जम्मू कश्मीर लद्दाख करगिल में बहाल नहीं होगा तब तक मुझे लगता है यहाँ अमन की कोई ज़मानत नहीं है। इसी साथ मैं मरकज़ी व रियासती एलजी सरकार से मोदिबाना गुजारिश करता हूँ कि जितने भी हमारे जम्मू कश्मीर के बच्चे बुज़ुर्ग जम्मू कश्मीर के बाहर या जम्मू कश्मीर के अंदर जेलों में बंद है, उनकी रिहाई जल्द अज जल्द होनी चाहिए। और साथ ही साथ जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स खासकर हमारे पार्टी के बंद हैं, उनकी रिहाई भी होनी चाहिए। और साथ ही साथ हमारे पार्टी प्रेसिडेंट मोहतरमा महबूबा मुफ्ती साहिबा को 5 अगस्त 2019 से आज तक बाकायदा तौर पर पीएसए के तहत बंद किया गया है। ये जमहूरियत का कत्ल है, ये सरासर नाइंसाफ़ी है। मैं मरकज़ी व रियासत सरकार से अदबन गुजारिश करता हूँ कि महबूबा जी की रिहाई जल्द अज जल्द होनी चाहिए।